हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों का स्वागत है एक बारी फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं Dr. Arpana और मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips. साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे लिवर फाइब्रोसिस या liver cirrhosis के बारे में। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूँ, आप लोगों से कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या जब भी मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप लोग भी मुझे ज्वाइन कर सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक लिवर फाइब्रोसिस। तो देखिए, ये जो लिवर फाइब्रोसिस है, इस बात का मतलब क्या है? लिवर में अगर कोई इन्फ्लेमेशन होता है, infection होता है लिवर सेल्स का, और वो ठीक से पूरा ठीक ना हो तो वो धीरे धीरे फिर लिवर फाइब्रोसिस, लिवर सिरोसिस हो सकता है। तो ऐसा क्यों होता है? और नॉर्मली जो हमारा लिवर है वो स्मूथ सा होता है, उसकी जो सरफेस है एकदम स्मूथ होती है, और जब लिवर सिरोसिस होता है तो उसमें नोड्स यानी गांठें जैसी बन जाती हैं, पूरे लिवर में नोड्यूल्स बन जाते हैं। तो सबसे पहले ऐसा क्यों होता है? देखिए, लिवर की एक बहुत ही खास प्रॉपर्टी है कि लिवर सेल्स रीजनरेट हो सकती है, यानी कि जो सेल्स ख़राब हो जाती हैं तो जो नए सेल्स बनते हैं वो फिर और ज़्यादा बड़े होते हैं, रीजनरेट होते हैं। तो क्या हो रहा है कि लिवर में कुछ सेल्स ठीक से काम नहीं किए हैं, तो जो बाकी सेल्स हैं वो रीजनरेट कर रहे हैं, वो ग्रो हो रहे हैं, और क्योंकि वो ग्रो कर रहे हैं तो इसीलिए लिवर, लिवर सेल्स रीजनरेट हो रहे हैं। तो ऐसे नोड्स नोड से नोड्यूल से पूरा बन जाती हैं, गांठें जैसी बन जाती है पूरे लिवर में, जिसको हम लिवर सिरोसिस कहते हैं। तो ये क्यों होता है और क्या-क्या इसके सिम्टम्स हैं और homeopathy में कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जो आपको मदद कर सकती है, तो आज हम इसी विषय में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो ये क्यों होता है, तो वायरल infection जब हो रहा है, स्पेशली वायरल infection, जब वायरल infection बी और सी के वजह से ऐसा हो सकता है। कई बारी alcohol consumption में हम देखते हैं, अगर बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करते, करता है कोई तो उनमें भी ऐसे चेंजेस आ जाते हैं। जेनेटिक है या ऑटो इम्यून कंडीशन है, तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिसमें हम देखते हैं कि ऐसा हो रहा है। मेनली infection की वजह से ही ये रहता है और अल्कोहल वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो ऐसा होता है। तो इसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं? तो <clears throat> सिम्टम्स का, अ, सब लोग, एक तो सब लोग इसके सिम्टम्स शो नहीं कर, करते हैं। कई लोग एसिम्टोमेटिक यानी उनको कोई सिम्टम्स होते ही नहीं। जैसे फैटी लिवर में भी मैंने आप लोगों से बात करी थी कि अ, हर एक लाइक 5 इंसान में एक इंसान को फैटी लिवर होता है, पर क्योंकि सिम्टम्स नहीं होते हैं तो इसलिए पता नहीं चलता है और वेग से सिम्टम्स होते हैं, जैसे भूख कम लग रही है और या तो कभी खाना खाने का मन नहीं करता है, तो ऐसी ऐसी सिम्टम्स होती हैं। और जनरली जब आप किसी और, अ, चीज़ के लिए कुछ आप इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं या रूटीन इन्वेस्टिगेशंस करवाते हैं तब पता चलता है कि फैटी लिवर है। तो इसी तरह इसमें भी, अ, हमेशा सिम्टम्स नहीं होते हैं, कह सकते हैं कि 1/3 ऑफ द पेशेंट्स को सिम्टम्स कुछ नहीं होते हैं। तो चलिए, जिनको सिम्टम्स होते हैं वो क्या होता है, तो मेनली भूख से रिलेटेड कंप्लेन, भूख कम लगना, ठीक से आ, कई लोगों को एकदम खाना देखते ही एकदम खाने का मन नहीं करता, या थोड़ा सा खाया तो बिल्कुल पेट भर गया, ऐसे सिम्टम्स होते हैं। एक सिम्टम जिसको हम कहते हैं स्पाइडर एंजियोमा, तो उसमें क्या होता है कि आपके पेट में जो ब्लड वेसल्स हैं वो एकदम ऐसे लगता है कि ब्लड वेसल्स ऐसे दिख रही हैं, पूरे ऐसे ना वेव्स जैसी बन के, जैसे लगता है कि स्पाइडर वेब है, तो ऐसा स्पाइडर एंजियोमा हम बोलते हैं या स्पाइडर नीवस। तो इस तरह के भी कई लोगों को बन जाता है। असाइटिस यानी कि सूजन आ जाना, तो सूजन आ सकता है, पेट में सूजन आ जाना, पैरों में एडिमा होना, पैरों में सूजन आ जाना, इस वजह से पैरों में दर्द वर्द होना, तो ये सारे सिम्टम्स हो सकते हैं। टेस्टिकुलर एट्रोफी, मेल्स में टेस्टिकुलर एट्रोफी हो सकता है। गाइनेकोमेस्टिया यानी मेल्स में ब्रेस्ट बढ़ जाना, ब्रेस्ट का साइज एनलार्ज होना, तो ये भी कुछ सिम्टम्स हैं जो हम देखते हैं कि लिवर सिरोसिस में देखा जाता है। तो अब हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में। तो दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बताने से पहले आप लोगों से कहना चाहूँगी कि मेडिसिन्स के बारे में, किसी भी बीमारी के मेडिसिन्स के बारे में आप लोगों को ज़्यादा जानना हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बता सकते हैं। आप मेरे साथ मेरे live Q&A में जुड़ सकते हैं और लाइव चैटिंग के थ्रू भी अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी आप लोगों को मदद करने की। और मैं जो भी मेडिसिन्स आप लोगों को बताती हूँ वीडियो में, तो जो जनरल मेडिसिन्स यूज़ होती है किसी पर्टिकुलर कंडीशन में वो मैं बताती हूँ, पर ऐसा नहीं है कि उस कंडीशन में खाली वही मेडिसिन्स यूज़ होती है। मेडिसिन्स बहुत सारी हैं जो homeopathy में यूज़फुल हैं। तो मेडिसिन्स के बारे में ज़्यादा जानना है तो जैसे मैंने बताया ज़रूर आप मुझे लिख कर बताएं। ऑल राइट, तो सबसे पहली मेडिसिन जो है वो है कार्डुअस। कार्डुअस में हम क्या देखते हैं कि ड्रॉप्सिकल कंडीशन यानी कि सूजन या स्वेलिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, पेट के चारों ओर सूजन होना, एडिमा होना। तो अगर आपको लिवर की परेशानियों के साथ साथ सूजन या ड्रॉप्सिकल कंडीशन है तो उस केस में कार्डुअस एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। दूसरी हमारी मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम में हम क्या देखते हैं कि लिवर सिरोसिस है और साथ में लिवर के जगह में राइट साइड में जलन जैसा दर्द का महसूस होना। तो ऐसी अगर जलन हो, साथ में बहुत ज़्यादा बेचैनी, रेस्टलेसनेस और बहुत ज़्यादा थकावट, एक्सट्रीम वीकनेस, यानी कि कुछ भी काम करते एकदम लगे कि एग्जॉस्ट हो गए, थक गए, तो ऐसे अगर सिम्टम्स हो तो आर्सेनिक एल्बम एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। फिर कई पेशेंट्स को होता है कि वो थोड़ा सा खाते ही पेट पूरा भर जाता है, वो खा ही नहीं पाते ज़्यादा, थोड़ा खाया और पेट एकदम से उनका भर गया, तो ऐसी तकलीफ़ हो तो उस केस में लाइकोपोडियम एक बहुत अच्छी मेडिसिन है, जिसमें कि खाने को थोड़ा खाते ही बस पेट भर जाए और बहुत ज़्यादा गैस बने, तो लाइकोपोडियम एक बहुत अच्छी मेडिसिन है हमारी। फिर हमारी मेडिसिन है कि अगर अल्कोहल के कंजम्पशन से, एक्सेसिव अल्कोहल या किसी तरह का भी स्टिमुलेंट हो, बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीते हों, बहुत ज़्यादा अल्कोहल, बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हों, पेट ठीक से साफ़ नहीं होता, बार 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 मोशंस के लिए जाते हैं और साथ में बहुत ही सेडेंटरी लाइफ होती है, यानी कि एक्सरसाइज करना, वर्कआउट करना नहीं पसंद करते हैं, तो ऐसे अगर केस में liver cirrhosis है तो नक्स वॉमिका एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जो ऐसे पेशेंट्स को हेल्प कर सकती है। फिर हमारी मेडिसिन है कि अगर liver cirrhosis के साथ साथ कभी वॉमिटिंग वगैरह हो और वॉमिटिंग में कभी खून वगैरह आए और साथ में जो स्टूल्स या मोशंस हो रहे हैं बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव, यानी बहुत उसमें से स्मेल आती है और जनरली ठंडा खाना उनको पसंद है और ठंडा खाना अच्छा लगता है, हमेशा ठंडा ठंडा पानी फ्रिज से पीना पसंद करते हैं, आइसक्रीम या बर्फ़ डाल डाल के पानी पीते हैं, तो ऐसे केस में अगर ऐसे पेशेंट्स में हम देखते हैं कि liver cirrhosis की परेशानी है तो फॉस्फोरस एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो दोस्तों ये थी कुछ मेडिसिन्स की इंडिकेशन और liver cirrhosis के सिम्टम्स के बारे में मैंने आप लोगों को बताया है। तो आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज जो मैंने आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर किया liver cirrhosis के बारे में, आप लोगों ने इसको पसंद किया है तो इसको ज़रूर लाइक करिए, इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली, सब लोगों के साथ, ताकि सब इसका बेनिफिट उठा सके। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.